गुड मॉर्निंग बच्चों। बेटा, आज हम हिंदी में चार अक्षर वाले बड़े ऊ की मात्रा वाले शब्दों की practice करेंगे, जो अभी आपको मेरी साइड में दिखाई दे रहे होंगे। बेटा, ये आपकी बुक के ही शब्द हैं, जो कि पेज नंबर फिफ्टीन पर हैं। तो चलिए बच्चों, पहले हम इनको पढ़ते हैं। पहला शब्द है तरबूज। त, र, ब में बड़े उ की मात्रा बू, ज, तरबूज। आगे है खरबूजा। ख, र, ब में उ की मात्रा बू, जा, ज में आ की मात्रा जा, खरबूजा। आगे है श, ह, तू, त। त में बड़े उ की मात्रा तू, त, शहतूत। आगे है कबूतर। क, ब में उ की मात्रा बू, त, र, कबूतर। आगे है द में बड़े उ की मात्रा दू, ध, दूध। व में आ की मात्रा वा, ल में आ की मात्रा ला, दूध वाला। आगे है क में बड़े उ की मात्रा कू, ड़ा, ड़ में आ की मात्रा डा, कूड़ा। दान, द में आ की मात्रा दान, कूड़ादान। आगे है मजबूत। म, ज, ब में बड़े उ की मात्रा बू, त, मजबूत। अभी बेटा देखो, इस ज, ये ज के नीचे डॉट है, तो हम इसे क्या बोलेंगे? ज, ज, मजबूत। ज नहीं बोलेंगे, ज, ज, ठीक है। आगे है मजदूर। म, ज, दू, र, द में बड़े उ की मात्रा दू, र, मजदूर। आगे है चबूतरा। च, ब में बड़े उ की मात्रा बू, त, रा, चबूतरा। ठीक है।
आगे है जादूगर। ज में आ की मात्रा जा, द में उ की मात्रा दू, ग, र, जादूगर। ठीक है? अभी देखो, एक बात आपको ध्यान रखना है, जब भी आप इनका उच्चारण करोगे, जैसे ये है मजबूत, इसमें ज ज के नीचे डॉट है, इसको हम बोलेंगे ज ज। और जो ये है जादूगर, इसमें जो ज है इसके नीचे डॉट नहीं है, इसको हम बोलेंगे ज और इसको बोलेंगे ज। ठीक है? तो बच्चों ये थे हमारे कुछ शब्द जिसे आपको पढ़ना है और अपनी हिंदी की नोटबुक में लिखना है। ठीक है? और बेटा इसके साथ साथ आपको ये वाली वर्कशीट भी करनी है। इसमें आपको चित्र पहचान कर शब्दों पर गोला लगाना है। पहले आपको शब्दों को पढ़ना है, फिर आपको देखना है कि ये पिक्चर किसकी है, उसी शब्द पर आपको गोला लगाना है। ठीक है बेटा, ये आपको अपनी नोटबुक में भी कर सकते हो, लेकिन आपको पिक्चर बनाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, आप सीधा ऐसे भी कर सकते हो बेटा, जैसे आपको अच्छा लगे आप वैसे कर सकते हो। ठीक है, तो बेटा आज आपको इनकी practice करनी है, इन वर्कशीट्स को कंप्लीट करना है। मिलते हैं मंडे को, तब तक के लिए thank you and bye bye kids.